हेलो एवरीवन और स्वागत है आपका Defence Officers Academy के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और आज का जो हमारा वीडियो है ये चर्चा है एक ख़ास विषय पे कि sainik school नहीं तो क्या। आपको मालूम है अभी हाल ही में sainik school के एग्ज़ाम के रिज़ल्ट्स आए थे और उसके बाद जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुकी है। ई काउंसलिंग की प्रोसेस के दौरान हमने एक ख़ास एक्सपीरियंस आपके साथ जो हम शेयर करना चाह रहे हैं वो ये हुआ था कि पेरेंट्स के बहुत सारे कॉल्स आ रहे थे और मेजॉरिटी वाइज जो भी पेरेंट्स हैं वो ये जानना चाहते हैं कि उनके बच्चे का जो स्कोर है उस स्कोर के हिसाब से क्या उन्हें कोई sainik school मिलेगा या नहीं। और कुछ पेरेंट्स के ये भी इश्यूज़ हैं कि सर ये जो sainik school ई काउंसलिंग की प्रोसेस है इसको हमने कैसे फिल करना है। उन सब बातों पर हमने वीडियोस तो बनाए ही हैं, आप देख सकते हैं Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे कि ई काउंसलिंग की जो संपूर्ण प्रक्रिया है हमने उसकी जानकारी दी है। एक्सपेक्टेड कट ऑफ से लेकर के ई काउंसलिंग पर आखिरी बात तक जितने भी वीडियोस हैं वो sainik school और उसमें एडमिशन के लिए जो भी अभ्यर्थी हैं उनके लिए ज़रूर फ़ायदेमंद रहे होंगे। लेकिन इसमें एक ख़ास तबका ऐसे पेरेंट्स का भी है जिनका कहना है कि उनके बच्चों का जो स्कोर है वो काफ़ी लो है, यानी कि ऐसा हो सकता है कि उनका sainik school में इस बार चयन ना हो। और ऐसे बच्चों के लिए कहीं कोई भी वीडियो अभी तक उनको नहीं मिल पाया है या कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई है कि अगर sainik school नहीं तो क्या। देखिए ये जो एग्ज़ाम है इसको बहुत छोटे बच्चे देते हैं और एग्ज़ाम में अलग-अलग वजहों से बच्चों के अलग-अलग स्कोर्स आते हैं। इसमें पढ़ाई का योगदान तो बिल्कुल है ही, लेकिन साथ ही साथ बहुत सारे अदर फैक्टर्स भी होते हैं। जब आपको एग्ज़ाम देते हैं तो बहुत सारे अदर इश्यूज़ भी आपके साथ चलते हैं। मतलब किसी ख़ास दिन अगर आपकी तबीयत थोड़ी ख़राब हो गई या किसी ख़ास दिन आप एग्ज़ाम सेंटर में किसी वजह से थोड़ा लेट पहुंच गए, या फिर उस एग्ज़ाम के दिन आपकी जो O M R sheet filling की प्रोसेस है उसमें कुछ गड़बड़ हो गई, या फिर और भी कई सारे फैक्टर्स होते हैं that that are all random, तो उसकी वजह से बच्चों के अलग-अलग स्कोर आते हैं। अब जिन बच्चों के कम स्कोर आए हैं उसका ये मतलब नहीं है कि वे बच्चे किसी लायक नहीं हैं। दरअसल ये सिर्फ एक दिन की प्रोसेस और उसमें कुछ खास बदलावों की वजह से होने वाले स्कोर्स हैं, और जो बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं उन्होंने सारी की सारी प्रोसेस को ठीक से पूरा कर लिया था, इस वजह से उनका अच्छा स्कोर है। और जिन बच्चों का कम स्कोर है वो निराश नहीं होने चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत कम उम्र है एक तो पहली बात आपकी, और दूसरी बात यह है कि sainik school के बावजूद भी बहुत सारे ऑप्शंस आपके खुले रहते हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ स्कूल एजुकेशन के दौरान ही आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ और मिलती हैं अपने फ्यूचर को सिक्योर करने की, उसमें बेटर एजुकेशन गेन करने की। तो sainik school के बाद कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिल सकती हैं, या फिर इस बार जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया किसी वजह से या नहीं हो पाएगा, because E counselling की प्रोसेस अभी भी चल रही है और ये विभिन्न चरणों से होते हुए गुजरेगी, इसमें कई सारे राउंड्स होंगे।
और उसके बाद ज़्यादातर बच्चों का मुझे उम्मीद है सिलेक्शन हो ही जाएगा, लेकिन फिर भी जो बच्चे छूट जाएंगे उनके लिए कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आइए उस पर बात करते हैं। तो फ्यूचर अपॉर्चुनिटीज़ में अभी फिर से sainik school के कई सारे अभी ऐसे बच्चे भी होंगे जिनके अटेम्प्ट्स बाकी हैं, यानी कि आप नेक्स्ट जो sainik school का एग्ज़ाम है उस पर भी फोकस कर सकते हैं और ये आपके लिए एक बेटर अपॉर्चुनिटी है तुरंत अपनी तैयारी में उतर जाने की। नेक्स्ट sainik school का एग्ज़ाम अगले बार होगा, उसके लिए आप अभी से कमर कस सकते हैं क्योंकि अभी आप बिल्कुल सही मोड पर काम कर रहे हैं। Recently you have given the examination और कुछ कोर्स या सिलेबस का हिस्सा आपने कंप्लीट किया हुआ है, आप पूरी प्रोसेस से अवगत हैं और साथ ही साथ आपको ये भी पता है कि what are your weak points. तो जो लोग sainik school के फर्दर एग्ज़ाम के लिए भी एलिजिबल हैं उनको अपने वीक पॉइंट्स पर काम करना है। ये वीक पॉइंट्स आपकी स्टडी से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके सिलेबस के कुछ हिस्से हैं जिनमें आपकी अच्छी पकड़ नहीं है, तो अगर वो आपके वीक पॉइंट्स हैं तो उन पर काम करना शुरू कर दीजिए। Practice makes a man perfect. इसके अलावा अगर आपने कुछ ऐसी गलतियां की हैं जो सिर्फ एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं तो उन पर भी ज़रूर काम कीजिए और वहाँ पर भी आपको टेस्ट सीरीज़ जैसी जो मॉक टेस्ट होते हैं उन सब पे बार बार काम करके उस पूरी प्रोसेस से हैबिचुअल होना है। इन सब के अलावा sainik school के अलावा भी आपके सामने RIMC और RMS जैसे महत्वपूर्ण स्कूल्स में एडमिशन का द्वार भी खुला रहता है। These are also opportunities which you can also avail. और इसमें मैं कहूँगा कि RIMC is the best opportunity for all the students who are eligible for this examination. इसके अलावा RMS का भी एग्ज़ाम है, इन सब पर भी हम बात करेंगे। और इसके बावजूद भी अगर आपको लगता है कि आप आगे किसी और एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो फिर for your future endeavour there are many defence related examination जो कि आप ग्रेजुएशन और उसके कुछ समय बाद तक भी दे सकते हैं, जिसमें NDA है जो आप ट्वेल्थ क्लास के समय पर देते हैं, AFCAT है, this is the same, CDS graduation तक आप दे सकते हैं। तो बहुत लंबा आपका अभी समय बचा है, बहुत लंबा भविष्य है जहां पर आप अपने किसी भी तरीके से भारत की सेनाओं या आर्म्ड फोर्सेस में शामिल होने के सपने को पूरा कर सकते हैं। And these are the opportunities. अब एक एक करके उन पर थोड़ी सी आपको मैं जानकारी दे देता हूँ। हालांकि ज़्यादातर बच्चे अवेयर रहते हैं, लेकिन फिर भी for the beginners school level पर अगर आपको डिफेंस ओरिएंटेड रहना है तो फिर ये RIMC, Sainik School और RMS के माध्यम से आप अच्छे से कर सकते हैं। जिसमें RIMC अगर हम उसकी बात करें तो there is only one RIMC school which is in Dehradun. और इसी से ये बात क्लियर हो जाती है कि एकमात्र स्कूल है, बहुत टफ कंपटीशन है और उसके अलावा गुणवत्ता भी यहाँ पर मेंटेन रहती है, because एक ही RIMC है जिस पर सारा का सारा फोकस रहता है। और हम ये जानते हैं कि RIMC से निकलने वाले बच्चों का भविष्य क्या रहता है, इससे शायद आप सभी लोग अवगत होंगे ही। इसके अलावा sainik school के एग्ज़ाम के बारे में आप भली भांति अवगत हैं ही। There are total 33 Sainik schools जो कि basically all India Sainik school society का हिस्सा हैं और इसमें एडमिशन की जो पूरी प्रोसेस है उससे आप अभी अवगत हो ही चुके हैं।
इसके अलावा RMS भी एक बेटर अपॉर्चुनिटी है, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, जो कि पूरे भारत में इस समय पर पाँच स्कूल हैं और इन पाँच स्कूल्स में भी एक बेटर एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है। तो ये जो स्कूल्स हैं इनमें आपको कैसे अप्लाई करना है, कैसे एडमिशन लेना है, उसकी बात कर देते हैं। सबसे पहले RIMC का हम यहाँ पर जिक्र करना चाहेंगे because ये एक प्रीमियम इंस्टीट्यूशंस है। इसमें अगर हम एज क्राइटेरिया की बात करें, so what is what is the age criteria for getting into the RIMC? बहुत सिंपल एज क्राइटेरिया है। देखिए, आपकी उम्र होनी चाहिए eleven and half years to thirteen years के बीच में। This should be the age criteria. अगर आप इस एज ब्रैकेट में पढ़ते हैं, और ये मैं बात कर रहा हूँ थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च, सॉरी ये RIMC के लिए मार्च का नहीं, जबकि ये जनवरी और जुलाई के सेशन में होता है। RIMC के लिए आपको या तो अगर आप जनवरी वाले सेशन में एंटर करना चाहते हैं या फिर जुलाई वाले सेशन में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो इतनी तारीख तक आपकी उम्र साढ़े ग्यारह साल से तेरह साल के बीच में होनी चाहिए। आपको तेरह साल की उम्र अटेन नहीं करनी है, आप तेरह साल से कम होने चाहिए। So you should be less than thirteen years of age. जनवरी और जुलाई इसलिए कह रहा हूँ because दो बार साल में इसका एग्ज़ाम होता है। तो एग्ज़ाम जब किया जाता है तो आपको एक तो जून में होता है मोस्ट प्रोबेबली इसका एग्ज़ाम, और एक दिसंबर में होता है। तो साल में दो अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। देखिए, एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव है, टफ है, लेकिन इसके अलावा अपॉर्चुनिटी भी साल में दो बार हैं। तो यहाँ से भी आप इसको और ज़्यादा अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। एडमिशन कौन सी क्लास में होता है अगर मैं उसकी बात करूँ तो आपका एडमिशन इसमें होगा according to your age also, आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे, admission to class eighth only. साल में दो बार दो सेशंस के लिए एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है, लेकिन आपका आठवीं कक्षा में ही एडमिशन होगा। इसका मतलब क्या है, आप या तो क्लास सेवन्थ में अभी पढ़ रहे हों या फिर एग्ज़ाम की प्रक्रिया पूरा होने तक आपने क्लास सेवन्थ को पास कर लेना चाहिए। सो ये एक क्राइटेरिया है इसका। जून और दिसंबर में एग्ज़ाम होता है, ये हम बता ही चुके हैं, और एडमिशन क्लास एट्थ के लिए होता है। तो ये RIMC के लिए अब आप अपने हिसाब से अपनी उम्र और अपनी एलिजिबिलिटी और मौजूदा अपॉर्चुनिटीज़ के हिसाब से सोच सकते हैं। अगर आप इस एज ब्रैकेट में पढ़ते हैं, आपने sainik school के लिए प्रिपेयर किया है, तो you must have known about the RIMC, और मुझे लगता है आप लोगों ने उसकी तैयारी भी शुरू कर ही दी होगी। क्यों? क्योंकि अभी जून में ही ये एग्ज़ाम होना तय है और उसमें कुछ ही महीनों का समय बचा है, और according to the competitive environment आपको थोड़ा बहुत अपनी जो स्किल्स हैं उनको और ज़्यादा पॉलिश करना पड़ेगा, उनको और ज़्यादा अपग्रेड करना पड़ेगा। तो उसके लिए जब आप अपने स्किल्स को अपग्रेड करना चाहते हैं तो RIMC में एक नया पैटर्न हमने पिछले दो एग्ज़ाम से देखा है।
ये पैटर्न मैथ्स को लेकर के है और इस मैथ्स में कई सारे बच्चों ने परेशानी अनुभव की है because जो लास्ट दो पेपर हुए हैं उसमें मैथ में आपको एक डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेश्चंस, एक डिफरेंट सेट ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिले थे। ये क्वेश्चंस कुछ ऐसे थे जो शायद बड़े बड़ों से भी ना सॉल्व हों, लेकिन बच्चों के लिए ऐसे क्वेश्चन दिए गए थे। लेकिन घबराने की इसमें कोई बात नहीं है, क्योंकि कोई भी पैटर्न हो जब वो नया होता है तो थोड़ा चौंकाता है, लेकिन over the period of time we can attain the skill to solve it. तो मैथ को लेकर के अभी Defence Officers Academy आपके सामने RIMC math olympiad का एक अलग से कोर्स लेकर के आए हैं। ये जो RIMC math olympiad की क्लासेस हैं ये हमारे ऑफलाइन बैचेस में जो कि यहाँ एकेडमी में कंडक्ट किए जाते हैं, और साथ ही साथ जो हम ऑनलाइन लेक्चर्स लेते हैं या फिर कहें कि बच्चों के साथ जो हम ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं बेसिकली गूगल मीट के थ्रू, जहाँ पर बच्चे इनरोल करते हैं और हमसे पढ़ते हैं, वहाँ पर भी हमने एक अलग से बैच शुरू कर दिए हैं। इसके अलावा हमारी जो Defence Officers Academy की ऐप है जो कि आप प्ले स्टोर से इजीली गेट गेट कर सकते हैं या प्राप्त कर सकते हैं, वहाँ पर भी हमने इसके वीडियो लेक्चर्स आपको अवेल करा दिए हैं। यानी कि आपके पास पूरा संसाधन मुहैया है अगर आप RIMC को अपना लक्ष्य बनाते हैं तो। और उसमें जो नए बदलाव आए हैं उसके लिए this is the crucial thing. ये कोर्स जो RIMC math olympiad से रिलेटेड है, आप चाहें तो हमसे ऑफलाइन जुड़ करके इसको अपनी पूरी तैयारी के साथ एक कॉम्प्रिहेंसिव पैकेज के तौर पर ले सकते हैं, या फिर आप हमसे ऑनलाइन जुड़ करके आप देहरादून में जहां Defence Officers Academy आपको इन एग्ज़ाम्स के लिए तैयार करती है वहाँ आकर के नहीं जुड़ सकते हैं तो अपने घरों से भी आप ऑनलाइन क्लासेस हमसे ले सकते हैं जो कि हम कंडक्ट कराते हैं रेगुलर बेसिस पर। और वहाँ भी आपको मैथ ओलंपियाड की क्लास शाम को सिक्स थर्टी के अराउंड शुरू हो जाती है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। या फिर अगर आप अपनी टाइमिंग को लेकर के थोड़े बहुत यहाँ पर परेशान हैं तो आप Defence Officers Academy की ऐप के थ्रू जब चाहे तब उन वीडियो लेक्चर्स को गेन कर सकते हैं और वहाँ से जो अपनी तैयारी है उसको और ज़्यादा एक नया पड़ाव दे सकते हैं। तो ये बात रही RIMC की एज एन अपॉर्चुनिटी, और मेरा कहना है कि अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको सबसे पहले RIMC को ही फोकस करना चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें तो RIMC के बाद अगली अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलती है राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के तौर पे, जिसे कि जनरली हम RMS भी कहते हैं। ये जो RMS स्कूल्स हैं इनको शुरू करने के पीछे दरअसल बात ये थी, आप दरअसल ये भी आपके मन में सवाल उठता होगा कि why RIMC, RMS, Sainik school, इतने सब क्राइटेरिया क्यों बनाए गए हैं। RMS शुरुआत में शुरू किए गए थे जो डिफेंस पर्सोनल्स हैं जिनकी अलग अलग जगह पे पोस्टिंग आती है, लगातार मूव करना पड़ता है, कभी बॉर्डर एरियाज पे, कभी किसी रिमोट एरिया में, तो वहाँ उनका जो परिवार है उनके साथ मूव नहीं कर सकता, पहली बात। और दूसरी बात, जो उनके बच्चे हैं, जो उनके वार्ड्स हैं, उनको भी एक अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड करना सरकार ने अपनी जिम्मेदारी समझी थी। इस लिहाज से नाइनटीन फिफ्टीज़ के दौर में राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल शुरू किए गए थे डिफेंस पर्सनल्स के बच्चों को एजुकेशन देने के लिए। लेकिन धीरे धीरे समय के साथ इसमें सिविलियंस के लिए भी कुछ जगह निर्धारित की गई। उसके पीछे वजह यह है कि क्योंकि स्कूल एजुकेशन एक बहुत अच्छा तरीका होता है बच्चों में वैल्यूज़ को इम्पार्ट करने का। और अगर हमें फ्यूचर में भी अपनी जो आर्मी है, अपनी एयरफोर्स है या अपनी जो नेवी है, इन सब में एक बेहतर टैलेंट को शामिल करना है तो उसके लिए स्कूल एजुकेशन सबसे अच्छा जरिया बनता है। इसलिए राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल्स में भी सिविलियंस के थ्रू जो बच्चे हैं वो आ सकते हैं, सिविलियन बैकग्राउंड के भी, और वो फ्यूचर में डिफेंस फोर्सेस का हिस्सा भी बन सकते हैं और ये स्कूल एजुकेशन से ही शुरू हो जाता है। तो राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल की अगर मैं बात करूँ तो इसमें एडमिशन लेने के लिए दो पड़ाव होते हैं, या कह सकते हैं दो एंट्री पॉइंट्स हैं। एक है क्लास सिक्स्थ और दूसरा है क्लास नाइन्थ। RIMC के उलट इसमें क्लास सिक्स्थ और क्लास नाइन्थ में आपके एडमिशन हो सकते हैं, यानी कि बच्चे जो क्लास सिक्स के लिए एलिजिबल हैं वो इन फ्यूचर अगर सेलेक्ट ना हो पाए तो क्लास नाइन्थ में भी फिर से ट्राई कर सकते हैं। क्लास सिक्स के लिए अगर मैं क्राइटेरिया की बात करूँ तो ये बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए है और एज यहाँ पर आपको देखने को मिलती है बिटवीन टेन टू ट्वेल्व ईयर्स। दस से बारह साल के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए। जिस भी साल आप एग्ज़ाम देते हैं उस साल के थर्टी फर्स्ट मार्च तक, दिस इज़ द डेडलाइन. या तो आप 10 साल की उम्र में आ चुके हों या फिर 12 साल की उम्र पूरी करने ही वाले हों। 12 से 13वां साल लग जाएगा तो फिर नहीं, लेकिन 10 से 12 साल की अगर आपकी उम्र है तो आप क्लास सिक्स्थ के लिए एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं। और वहीं अगर क्लास नाइन्थ की बात करूं तो बच्चों को यहाँ पर 13 टू 15 इयर्स का होना चाहिए। और सेम वही बात हो गई कि मार्च में आपका ये जो क्राइटेरिया है फुलफिल होना चाहिए। तो इसमें ज़्यादातर बच्चे शामिल हो ही जाते हैं। तो सिक्स्थ और ninth, these are the two entry points. और अगर मैं एक्सपेक्टेड डेट ऑफ एग्जामिनेशन की बात करूँ तो साल में एक बार होता है। अगर अगला एग्ज़ाम जो होने वाला है साल 2025 वाला, उसकी बात मैं करूँ तो उसका नोटिफिकेशन अराउंड सितंबर अक्टूबर में मिल जाएगा आपको। इसी साल यानी कि 2024 में notification will be out, this is the expectation हर साल की तरह। सितंबर से लेकर अक्टूबर के बीच में आप चेक कीजिएगा RMS की वेबसाइट्स पर और वहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। और अगर हम एग्ज़ाम की बात करें तो एग्ज़ाम की डेट एक्सपेक्टेड है लगभग दिसंबर के आसपास, तो आप मान सकते हैं कि 22 दिसंबर के आसपास एग्ज़ाम होना तय है। अगर आप इस क्राइटेरिया में फिट बैठते हैं और RIMC के बाद जो सबसे बेटर अपॉर्चुनिटी मैं कहूँ डिफेंस ओरिएंटेड बच्चों के लिए तो वो RMS की होती है। और यहाँ पर भी गिने चुने स्कूल्स हैं, पांच स्कूल हैं लगभग, और उन पांच स्कूल्स में आप या तो क्लास सिक्स्थ में if you are between the age of ten to twelve years, या तो क्लास नाइन्थ में between the age of thirteen to fifteen years शामिल हो सकते हैं। और ये आपको साल में एक बार मौका मिलता है। उसके बाद RMS के अलावा sainik school, जिसके बारे में आप सभी लोग जानकारी रखते हैं, और ये उन्हीं बच्चों के लिए हमने दरअसल वीडियो बनाया है जो sainik school सोसाइटी में शामिल 33 सैनिक स्कूल्स में से किसी एक स्कूल का हिस्सा बनना चाहते हैं।
यहाँ पर कुछ खास sainik school भी हैं और उनकी ई काउंसलिंग प्रोसेस हो और आगे जो भी राउंड्स चलेंगे उस सब की जो बातें हैं वो हम पहले ही अपने पुराने वीडियोस में शेयर कर चुके हैं। यहाँ पर मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ कि अगर इस बार आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो फिर आप दोबारा sainik school के लिए भी एलिजिबल हैं या नहीं, ये आप चेक कर सकते हैं। तो इसमें फिर एज की बात मैं कर लेता हूँ। एज का क्राइटेरिया यहाँ पर भी सेम ही है लगभग। यहाँ पर भी आप क्लास सिक्स्थ और क्लास नाइन्थ इन दोनों क्लासेस में एडमिशन ले सकते हैं और क्लास सिक्स के लिए वही 10 से 12 साल और क्लास नाइन्थ के लिए वही 13 से 15 साल एज ब्रैकेट में अगर आप पढ़ते हैं तो आप इस एग्ज़ाम को फिर से दे सकते हैं। देखिए, इसमें आप sainik school और RMS दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो दोनों ही एग्ज़ाम आपको देने चाहिए और RMS पे मुझे लगता है आपको ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। Depending upon the competition and various factors आप चाहें तो sainik school में भी एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन sainik school में भी कई सारे नए sainik school शामिल हो चुके हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि सिर्फ 33 sainik school जो कि all India Sainik school society का हिस्सा है, अगर वहाँ आपको एडमिशन मिलता है then you can try for it. New Sainik schools में एडमिशन का ऐसा कोई uh, अभी मैं आपको सुझाव नहीं दूंगा। ये रही स्कूल्स के लेवल पर बात और ये पूरी अपॉर्चुनिटीज़ बच्चों के पास रहती हैं। मैं कह रहा हूँ क्लास नाइन्थ तक, यानी कि आपकी उम्र पंद्रह साल की होने तक आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, यानी कि एक पूरा का पूरा स्पेक्ट्रम आपके सामने मौजूद है, पूरा का पूरा एज ब्रैकेट मौजूद है। तो इस बार जिनका sainik school में सिलेक्शन ना हो पाए उनको कहीं से भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। और जो कहते हैं कि सर हम तो बस लास्ट अटेम्प्ट में थे, sainik school का एग्ज़ाम अब हम नहीं दे सकते और उसके अलावा बाकी एग्ज़ाम भी हम नहीं दे सकते जितने आपने डिस्कस किए, तो आपके पास बहुत सारी और अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। National defence academy, combined defence services या फिर air force common admission test, ये कुछ एग्ज़ाम्स हैं जो आप अभी भी दे सकते हैं। और इसके लिए आपको और NDA you should have pass the twelfth examination, AFCAT के लिए भी एटलीस्ट बारहवीं पास आपको होना ज़रूरी है। और फिर अगर आप ये सोचते हैं कि सर ट्वेल्थ पास होने के बाद इतना कंपटीशन फिर से देखना, क्या पता उसमें भी ना हो, कितने अटेम्प्ट है, क्या अटेम्प्ट है, तो आप देखिए ग्रेजुएशन तक भी आप एलिजिबल हैं। और मैं ओवरऑल आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी जब तक उम्र 25 या 26 साल नहीं हो जाती, जो कि एक अच्छा खासा समय है अभी आप लोगों के पास, because जो हमें सुनने वाले बच्चे हैं वो 10-12 साल के हैं, ये अभी इतने साल बचे हैं। आपका अगर सपना है भारतीय सेनाओं में शामिल होने का, आपका सपना है डिफेंस फोर्सेस को ज्वाइन करने का, आपका सपना है उस यूनिफॉर्म को पहन करके गौरवान्वित महसूस करने का, तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं मौजूद जिससे आप शामिल हो सकते हैं भारत की सेनाओं में। और स्कूल एजुकेशन से लेकर के ग्रेजुएशन तक आपके पास बहुत सारे मौके अभी और आने वाले हैं, तो निराश होने की कोई भी आवश्यकता नहीं है।
तो इन सब चीज़ों के ध्यान में रखते हुए अब Defence Officers Academy, because it is dedicated for those students who are defence oriented, हम चाहते हैं भारत की सेनाओं में एक अच्छी गुणवत्ता के बच्चे जाएं या एक अच्छी गुणवत्ता का युवा उसमें शामिल हो जो कि देश का नाम रोशन करे। तो उसके लिए Defence Officers Academy लगातार कार्य करती है और कुछ हमारे कोर्सेज हैं आपको हम सारे वेरियस फील्ड्स में, अगर आप कहें कि आप स्कूल लेवल के बच्चे हैं तो आपके लिए RIMC the first and foremost, RMS और sainik school में एडमिशन गेन करने के लिए हम आपकी मदद करते हैं। यहाँ पर आपको ज्ञात ही होगा, जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं उन्हें पता है कि we are providing free classes on YouTube for those who can not avail the enrolment cost, या फिर आप किसी कोचिंग एकेडमी को ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, बहुत सारे कारण होते हैं, तो उन वजह से हम आपको फ्री क्लासेस भी प्रोवाइड करते हैं। इन सब तबके के लोगों के लिए जिनके लिए संभव नहीं है किसी कोचिंग में फीस जमा कर पाना या शामिल हो पाना, उनके लिए भी हमारे पास कुछ आइडियाज़ हैं, we are also working on that. लेकिन इसके अलावा हम ऑफलाइन कोर्सेज देते ही हैं, अभी भी इस समय भी बच्चे पढ़ रहे हैं हमारी क्लासेस में जो कि ऑफलाइन क्लासेस हैं, और हम मानते हैं कि ऑफलाइन क्लासेस में सबसे बेहतर तरीका है किसी भी बच्चे को ओरिएंट करने का, उसको सही तरीके से एजुकेशन इम्पार्ट करने का, because एक वन ऑन वन इंटरेक्शन और सामने ही बच्चा बैठ करके रहता है। इसके अलावा आप ऑफलाइन क्लासेस में जो ज़्यादातर बच्चे हैं उनको हम हॉस्टल फैसिलिटीज़ भी देते हैं, because देखिए आप एक ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले हैं जिसके लिए आपको अपने टोटल जो लाइफ है, जो आपका तरीका है जीने का, उसको भी बदलना होगा। इन our hostel बच्चों का एक प्रॉपर रूटीन है, उनको अभी से एक तरीके से ढाला जाता है उस तरीके में जिसके तहत वो आगे आने वाले समय में, फ्यूचर में अपनी जो अपेक्षाएं हैं उनको पूरा करना चाहते हैं। So offline classes are there, we also have live classes जिसका जिक्र मैंने किया था। तो ये फिलहाल हम गूगल मीट नाम के प्लेटफॉर्म के थ्रू आपको दे रहे हैं, और इसमें मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भारत के लगभग हर कोने से हमारे पास बच्चे हैं। हमारे पास नॉर्थ ईस्ट से बच्चे हैं, हमारे पास ईस्टर्न इंडिया से बच्चे हैं, हमारे पास साउथ इंडिया से बच्चे हैं, हमारे पास वेस्ट इंडिया से बच्चे हैं, हमारे पास नॉर्थ से बच्चे हैं। ये सारे बच्चे एक साथ जुड़ करके हमारे साथ गूगल मीट के थ्रू उन क्लासेस को अटेंड करते हैं और फिर अपनी खुद की मेहनत भी करते हैं, जो कि ऑनलाइन क्लासेस या कह सकते हैं लाइव क्लासेस के थ्रू आप गेन कर सकते हैं, और यहाँ से भी आप अपने उस डिफेंस सर्विसेज को ज्वाइन करने के सपने को पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा we also provide you current affairs जो कि बहुत क्रूशल रोल प्ले करते हैं खासतौर पर RIMC जैसे एग्जामों के लिए। इन करंट अफेयर्स के कोर्सेज के लिए आपको पता है, एक तो यूट्यूब पर भी हम आपको वीकली करंट अफेयर्स प्रोवाइड करते हैं जिसके थ्रू आप अपनी तैयारी को लगातार अपडेट कर सकते हैं। इसके अलावा हम आपको मंथली करंट अफेयर्स का एक पूरा पैकेज प्रोवाइड करते हैं जिसने हमने कटिंग एज कोर्स का नाम दिया है, और इसकी मदद से बहुत सारे बच्चों ने अपने RIMC join करने के या फिर सीनियर लेवल पे बात करूं तो NDA CDS के थ्रू डिफेंस सर्विसेज को ज्वाइन करने के सपने को भी पूरा किया है।
इसके अलावा अब मैं बात कर रहा था कि आर्थिक रूप से जो लोग नहीं ज्वाइन कर सकते हैं वो लोग यूट्यूब के थ्रू अपनी क्लासेस तो हमारी देखते हैं, बट उसमें आपको एक समय लगता है और उसमें आपको ये भी रहता है कि अगर कोई लगातार आप क्लासेस अटेंड कर रहे हैं और इमीडिएटली कोई डाउट आया तो आप कमेंट सेक्शन पे उसे बताते हैं। अगर वो लाइव क्लास नहीं है तो फिर आप कमेंट के फिर रिप्लाई का इंतज़ार करते हैं। तो on the basis of that we are also trying to provide you some scholarship. ये उन बच्चों के लिए है जिनमें मेधा है, जिनमें टैलेंट है, जिनमें इच्छा शक्ति है, लेकिन किसी भी वजह से वो कोचिंग अभी ज्वाइन करने में आर्थिक रूप से असमर्थ हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए हम आपके लिए एक स्कॉलरशिप टेस्ट डिज़ाइन करने की बात सोच रहे हैं। जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं या फिर जो भी पेरेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, यहाँ पर मैं उनसे अपील करना चाहूँगा कि अगर आपको ऐसा लगता है कि हमें एक स्कॉलरशिप टेस्ट कंडक्ट करना चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर कुछ ना कुछ इस विषय में आप चर्चा कीजिएगा। आप कमेंट सेक्शन के थ्रू हमें बता सकते हैं और जैसी क्वेरीज आएंगी, जितने सारे कमेंट्स आएंगे उसके हिसाब से हम फिर इस चीज़ को कॉन्क्रीट लेवल पर इम्प्लीमेंट करने के बारे में सोचेंगे। और इसके अलावा कुछ बच्चों के लिए या फिर कह सकते हो कि हम जो कोर्सेज आपको अवेल करते हैं वो समय समय पर हम कोशिश करते हैं कि उसमें कुछ डिस्काउंट देते रहें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ सकें। ये एक तरीका भी होता है, देखिए आर्थिक रूप से चीज़ों को सस्टेनेबल बनाए रखने के लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं और उसके साथ ही साथ हम ये चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ सकें ताकि जो एजुकेशन इम्पार्ट करने का हमारा पैशन है या फिर आपकी जो इच्छा है डिफेंस सर्विसेज को ज्वाइन करने की वो पूरी हो सके, उसमें पैसा या आर्थिक स्थिति ज़्यादा रोड़ा न लगाए। तो we are also providing you discount और इस समय पे एक होली ऑफर के थ्रू हमारे सारे कोर्सेज में एक 20% का डिस्काउंट चल रहा है। और इस सब के तहत आप देखिए, अगर आपको एजुकेशन चाहिए, अगर आपको डिफेंस फील्ड को ज्वाइन करना है या फिर आपको एक बेटर फ्यूचर की तलाश है, तो आप उन सारे एग्ज़ाम्स के थ्रू अपनी उस उम्मीद को पूरा कर सकते हैं। और उसके लिए अगर आप Defence Officers Academy की मदद चाहते हैं तो ये भी सारी इन्फॉर्मेशन हमने आपको दी है। और आखिर में इस पूरे वीडियो का कंक्लूजन ये है कि निराशा के लिए यहाँ पर कोई जगह नहीं है। निराशा का जब आप संधि विच्छेद करते हैं तो इसमें आशा छुपी हुई है, यानी कि sainik school नहीं तो क्या, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ है। अगर एक दरवाज़ा बंद हुआ है तो सौ दरवाजे खुल रहे हैं और वो सब मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया है। इन सब के अलावा भी आपके जीवन के और भी बहुत सारे पहलू हैं, कुछ बच्चे कुछ और भी करना चाहते हैं, उसके लिए भी आपके जीवन में बहुत सारी अभी करियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं। ये अच्छी बात है कि आप एक कम उम्र में ही अपने गोल के प्रति इतने ज़्यादा सीरियस हो चुके हैं और इसको आप बनाए रखें, यही एक सही जीवन जीने का तरीका है। So this is the conclusion from our side. और मुझे लगता है इस वीडियो के बाद आप लोगों को ये बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि अगर sainik school में नहीं हुआ है तो फिर दुखी होने की ज़रूरत है, because कोई भी फेलियर या कोई भी एक इस तरीके का पड़ाव जहाँ पर आप सफल नहीं हो पाते हैं किसी ख़ास एंडेवर में, वो आपके लिए एक नई ऊर्जा को गेन करने का तरीका होता है, वो आपको एक नई चीज़ सिखाता है। हर असफलता ही आपको ये सिखाती है कि ये असफलता आपको ख़त्म नहीं कर देती है, आप इससे बहुत बड़े हैं। और उसी के तहत ये वीडियो हम आपके साथ लाए थे। और at the end of this video I would like to share some numbers with you जो कि Defence Officers Academy के कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं। अगर आपको हमसे जुड़ना है तो आप इन नंबर्स पे बेझिझक संपर्क कर सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर टाइमली काफ़ी अपडेट आते रहते हैं और आपको कुछ ना कुछ कंटेंट मिलता रहता है। तो at the rate D O A D D N if you search on Telegram तो फिर आप हमसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स हैं जिसमें आप Defence Officers Academy इस नाम से सर्च करेंगे, चाहे फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो और यूट्यूब तो है ही, तो वहाँ से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो और इसमें कही गई बातें आपको पसंद आई होंगी और आपको एक नई ऊर्जा भी मिली होगी। इसके अलावा आपकी जो भी क्वेरीज हों और जो हमने आपको सुझाव मांगे हैं वो भी आप कॉमेंट सेक्शन के थ्रू हमें बता सकते हैं। ऑन that note इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और फिर मिलेंगे एक और नए किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में एक नई ऊर्जा के साथ। Till then all the best, take care and bye bye.